Competency based test, so competency या अचीवमेंट टेस्ट, जैसे कि इम्प्रूव करने के लिए अचीवमेंट को या अचीवमेंट के बारे में बच्चों के एटीट्यूड या ट्रेंड्स को जानने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के जो कॉम्पिटेंसी टेस्ट हैं स्टैंडर्डाइज, ये इंट्रोड्यूस कराए गए। और ये जो टेस्ट के स्कोर्स थे उन्होंने बताया कि बच्चों की कॉम्पिटेंसी का हम एक श्योर या अथेंटिक डायग्नोज नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है उन टेस्ट को करने के लिए जो फैक्टर्स थे, जब बच्चे टेस्ट कर रहे थे तो उस वक़्त उनकी जो पर्सनल फैक्टर्स हैं, उनकी मोटिवेशन, उनकी हेल्थ और दूसरे इन्वायरमेंटल फैक्टर्स जो हैं वो अफेक्ट हो सकते हैं इनके स्कोर्स के ऊपर। तो हम hundred percent competency based test के ऊपर जो है रिलाई नहीं कर सकते और हम ये नहीं कह सकते कि चूँकि इस कॉम्पिटेंसी बेस्ड टेस्ट में एक बच्चे का स्कोर अच्छा नहीं आया जिसकी वजह से जो है ये बच्चा आगे उस फील्ड में जो है जाके अच्छा काम कर सकता है या इस फील्ड में जाके अच्छा काम नहीं कर सकता। तो इन स्कोर्स को जो है टीचर्स ने ख़ुद भी बनाया और मुख्तलिफ नेशनल और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस में टीचर मेड टेस्ट भी आए कॉम्पिटेंसी बेस्ड, क्योंकि एक टीचर का जब इंटरेक्शन अपने स्टूडेंट्स के साथ होता है तो वो उसको अच्छी तरह से जानता है, जिसकी वजह से अपने स्टूडेंट्स के लेवल के मुताबिक एक कॉम्पिटेंसी या अचीवमेंट टेस्ट बनाना टीचर के लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं है। लेकिन इसके ऊपर स्टैंडर्डाइज टेस्ट जो है वो भी बनाए गए, जिसमें रिलायबिलिटी और वैलिडिटी का जो एस्पेक्ट है वो बड़ा इम्पोर्टेंट होता है कि टीचर मेड टेस्ट जो हैं वो उनकी रिलायबिलिटी और वैलिडिटी जो है क्या वो इंश्योर की जाती है, क्योंकि हो सकता है वो कोई ऐसा टेस्ट सारे इंडिकेटर्स या सारे एस्पेक्ट्स जो कॉम्पिटेंसी के हैं हो सकता है वो एक टीचर मेड टेस्ट पूरा ना कर रहा हो, जबकि स्टैंडर्डाइज टेस्ट चूँकि मुख्तलिफ़ किस्म की रिसर्चेस के बाद होते हैं और उनको अप्लाई किया गया होता है और उसके स्कोर जो हैं वैलिड और रिलायबल होते हैं, इसलिए उनके रिज़ल्ट्स जो हैं वो ज़्यादा अथेंटिक आते हैं। लेकिन जो सवाल यहाँ पे ये है कि इन कॉम्पिटेंसी बेस्ड टेस्ट के बाद भी जो स्कोर आता है उसके उसके बाद भी एक इंसान की कॉम्पिटेंसी के बारे में हमें हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होना चाहिए, बल्कि उस कॉम्पिटेंसी बेस्ड टेस्ट या अचीवमेंट टेस्ट के साथ मिला के कुछ और टेस्ट को भी यूज़ करना चाहिए जो कि आपको इन सारे टेस्ट को मिला के रिज़ल्ट जब आपके सामने आए तो तब आप किसी पर्सनैलिटी के बारे में कह सकते हैं कि ये बड़ा इंटेलिजेंट है, इसका एप्टीट्यूड जो है वो ये है, इसमें एनजाइटी की कमी है, इसमें डिप्रेशन की कमी है और इसकी अचीवमेंट जो है वो उसके बारे में हम एक श्योर जो है वो स्कोर बता सकते हैं। जैसे टेस्ट ऑफ अचीवमेंट्स हैं, मोस्टली टीचर मेड होते हैं और use to measure individual differences in academic achievement.
बच्चों की एक टेस्ट में मुख्तलिफ़ परफॉर्मेंस की कॉजेज़ क्या हैं, उनके इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्यों हैं एक टेस्ट के ऊपर। और बाज़ औक़ात ये होता है कि एक टेस्ट उसने अच्छा दिया है क्लास के अंदर, हो सकता है एक माह के बाद वो इतना उसका स्कोर पुअर हो। तो अब अगर एक बच्चा इंटेलिजेंट है तो उसकी कंसिस्टेंसी ऑफ स्कोर्स तो होनी चाहिए क्लास में। तो इसका मतलब ये है कि यानी मुख्तलिफ फैक्टर्स जो हैं वो अफेक्ट कर सकते हैं किसी भी टेस्ट के स्कोर को। तो ये चीज़ टीचर को, को मद्देनज़र रखनी चाहिए और उसको टैग नहीं कर लेना चाहिए एक बच्चे को किसी एक टेस्ट के स्कोर से, या तीन टेस्ट के मुसलसल स्कोर भी हो सकता है बुरा हो, या हो सकता है एक टेस्ट का स्कोर अच्छा हो और दूसरे टेस्ट का स्कोर ना हो। तो उसको देखना चाहिए कि कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स जो हैं वो भी एक टेस्ट की स्कोरिंग को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। उसके बाद scores obtained by a student in any one of the test may not be sure measure of standing in the group. कि आपने कहा कि ये हाई अचीवर ग्रुप है तो ये बच्चा इस ग्रुप में जाएगा, ये जो है वो लो अचीवर ग्रुप है तो बच्चा इसमें जाएगा। सिर्फ कुछ टेस्ट की बेसिस पे आपने ये डिसाइड किया, नहीं, आपको एक टेस्ट की बेस पे ये डिसीजन नहीं लेना चाहिए, बल्कि उसकी मुख्तलिफ जो पर्सनैलिटीज़ के एटीट्यूड और कैपेसिटीज़ हैं उसके मुताबिक पर्सनैलिटी टेस्ट को भी साथ यूज़ कर लेना चाहिए, इंटेलिजेंस टेस्ट को भी साथ यूज़ कर लेना चाहिए। तो सिर्फ अचीवमेंट टेस्ट की बेस के ऊपर एक बच्चे के कॉम्पिटेंसी का जो है वो डिसीजन एक टीचर को नहीं करना चाहिए। और मुख्तलिफ़ हालात में हो सकता है कि एक अचीवमेंट टेस्ट का स्कोर मुख्तलिफ स्कोर जो है वो बता रहा हो, तो ये सारी चीज़ें जो हैं टीचर के नोटिस में होनी चाहिए और उसको इन सारे टेस्ट का जो एक कम्युलेटिव स्कोर आता है उन सबको मिला के एक बच्चे की परफॉर्मेंस के बारे में एक डायग्नोस्टिक जो है रिज़ल्ट बनाना चाहिए और उसकी बेस पे भी बच्चे को फ्यूचरिस्टिक जो गाइडलाइन है वो दी जा सकती है और बताया जा सकता है कि ये बच्चा किस फील्ड में किस तरह से परफॉर्म कर सकता है। तो ये जो टेस्ट हैं ये काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट जो है वो आपको दे सकते हैं साइंटिफिकली, जब आप अपने बच्चे के एप्टीट्यूड के बारे में अपसेट हों या ये जानना चाहते हों कि आपका बच्चा किस कॉम्पिटेंसी का हामिल है, तो ये स्टैंडर्डाइज टेस्ट जो है आप यूज़ करके अपने बच्चों का इंटरेस्ट देख सकते हैं, एप्टीट्यूड देख सकते हैं, आप उनकी अचीवमेंट देख सकते हैं। इसके अलावा एनजाइटी और डिप्रेशन भी बच्चे के देखे जा सकते हैं कि कहीं वो एकेडमिक एनजाइटी का शिकार तो नहीं है जिसकी वजह से उसके टेस्ट अच्छे नहीं हो रहे। Although he is very intelligent और she is very intelligent but she or he is not performing well, so what is the reason behind. तो उसके लिए हम जो है वो इस तरह के एनजाइटी, स्ट्रेस या डिप्रेशन टेस्ट को यूज़ करके देख सकते हैं कि कहीं इसकी पुअर परफॉर्मेंस की रीज़न जो है वो कहीं उसकी एकेडमिक एनजाइटी तो नहीं। आपने अक्सर देखा होगा कि बच्चे कभी टेस्ट के लिए जब उन्होंने जाना हो या एग्ज़ाम्स होते हैं तो अजीब सा उनको नौज़िया सा होना शुरू हो जाता है और वो अजीब सी एनजाइटी जो है वो एक्सप्रेस करना शुरू कर देते हैं। किसी के पेट में दर्द शुरू हो जाती है, किसी के सर में दर्द शुरू हो जाती है। तो ये कुछ थोड़ी सी साइकोलॉजिकल जो है अनईजीनेस है, जिसको एक पेरेंट्स को और टीचर्स को अंडरस्टैंड करना चाहिए और बच्चों को डांट डपट नहीं करनी चाहिए कि तुम बहाने बना रहे हो, तुम जानबूझ के स्कूल नहीं जा रहे। तो देखना चाहिए कि बच्चा इस तरह का रिस्पॉन्स क्यों दे रहा है। हो सकता है उसको वो टीचर के साथ कोई इशू हो और जिसकी वजह से उस सब्जेक्ट की जो है वो अच्छी तरह से समझ ना आई हो, उसकी तैयारी अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से वो इस किस्म के फॉल्स स्टेटमेंट्स जो है वो दे रहा है। सो ये टेस्ट जो हैं मिला के इनके रिज़ल्ट्स को हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए किसी भी पर्सन की कॉम्पिटेंसी के लिए।